दोस्तों, एक यूट्यूबर्स होने के नाते मेरा सबसे पहला यह फर्ज बनता है कि यूट्यूब पर जब भी कोई अपडेट आए उस अपडेट की इंफॉर्मेशन मैं आप तक जरूर पहुंचाऊं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे यूट्यूब की तरफ से एक बहुत ही सुंदर अपडेट आ गया है और सच कहूं तो दोस्तों इस अपडेट से मैं बहुत ज्यादा खुश भी हूं, क्योंकि दोस्तों ये जो अपडेट है ना किसी एक के लिए नहीं किया गया है, सभी लोगों के लिए किया गया है। मतलब क्रिएटर्स के लिए, व्यूअर्स के लिए, आम जनता, आम नागरिक के लिए यह अपडेट किया गया है। एक तरीके से दोस्तों कह सकते हैं कि यह जो अपडेट है ना जनहित कल्याण के लिए यह अपडेट किया गया है। तो क्या अपडेट है, चलिए डिटेल में जानते हैं। दोस्तों अभी तक क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए कोई भी व्यूअर्स हो या कोई भी हो, यूट्यूब पे अगर किसी टाइप्स को, को वीडियो देखना होता है तो उस कीवर्ड्स को वह यूट्यूब पे सर्च करता है और सर्च करने के बाद उसको बहुत सारी लॉन्ग वीडियो, शॉर्ट्स वीडियो दिखाई जाती है। उन वीडियो को देख करके वह इंफॉर्मेशन लेता है। लेकिन दोस्तों जब भी कोई कीवर्ड्स को सर्च करता है ना तो उस जो सर्च करने वाला इंसान है उसके दिमाग में एक डाउट हमेशा आता है कि मैं कौन से यूट्यूबर्स की वीडियो देखूं या कौन सी वीडियो देखूं, कौन सी वीडियो ना देखूं जिसमें मुझे सही जानकारी मिले। यह डाउट उसके दिमाग में हमेशा चलते रहता है। लेकिन दोस्तों ये जो अपडेट है ना यूट्यूब ने आपकी हेल्थ को लेकर के किया है। आपको दोस्तों पता होगा कि स्वास्थ्य ही धन है, मतलब कि आपकी तबीयत अगर अच्छी है, आपकी शरीर अगर अच्छी है ना तो आपके सामने सारी खुशियां अच्छी लगती है। अगर आपकी तबीयत खराब हो जाती है तो आपके सामने सारी खुशियां भी बेकार सी लगने लगती है। तो यूट्यूब ने इसी को देख करके अपडेट किया है। अब अपडेट क्या है ध्यान से सुनिए। जैसे दोस्तों आपने देखा होगा कि घर में हो, आपके दोस्त हो या आपके रिलेटिव हो या कोई भी हो, किसी की अचानक तबीयत खराब हो जाती है, यानी तबीयत बिगड़ जाती है। सपोज that दोस्तों किसी को सीपीआर की प्रॉब्लम आ गई, किसी को दौरे की प्रॉब्लम आ गई, किसी को हार्ट अटैक की प्रॉब्लम आ गई, किसी को ब्लीडिंग की प्रॉब्लम आ गई, तो लोग क्या करते हैं, घबरा जाते हैं और घबराहट में क्या करते हैं, तुरंत उस इंसान को हॉस्पिटल या डॉक्टर के पास लेके भागते हैं, जो कि ऐसा करना बिल्कुल भी सही है। लेकिन दोस्तों ये जो अपडेट यूट्यूब ने किया है ना कि सपोज that दोस्तों मान लीजिए किसी को सीपीआर, ब्लीडिंग या किसी को हार्ट अटैक की प्रॉब्लम आ गई, तो उस कीवर्ड्स को आप यूट्यूब पे जैसे ही सर्च करेंगे ना तो वहां पे आपको एक सेल्फ का टैब देखने को मिलेगा और उसमें बहुत सारी वीडियो देखने को मिलेगी जो कि ट्रस्टेबल और ऑथेंटिक वीडियो होगी, मतलब एक तरीके से डॉक्टर द्वारा वेरीफाइड वीडियो होगी और उस वीडियो को देख करके आप उस मरीज का इलाज कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों सपोज that मैंने कहा ना कि मान लीजिए किसी को हार्ट अटैक आ जाता है, तो आपने देखा होगा कि उस इंसान को जब भी लोग हॉस्पिटल ले जाते हैं या डॉक्टर ले जाते हैं तो कभी-कभी लेट हो जाता है और लेट होने की वजह से क्या होता है, उस इंसान की रास्ते में ही मौत हो जाती है, यानी बहुत बड़ा दुख आ जाता है। तो यहाँ पे यूट्यूब ने यह किया है कि मतलब कि emergency में फर्स्ट ट्रीटमेंट क्या होना चाहिए। फर्स्ट ट्रीटमेंट में से क्या होगा कि आप उस इंसान की यानी उस व्यक्ति की जान भी बचा सकते हैं। सपोज that दोस्तों यहाँ पे जैसे कि सीपीआर की प्रॉब्लम है, चोकिंग की प्रॉब्लम है, हिमलिस की प्रॉब्लम है, ब्लीडिंग है, हार्ट अटैक है, स्ट्रोक है, दौरा वाली प्रॉब्लम है, ओपिओइड ओवरडोज की प्रॉब्लम है, इन सब प्रॉब्लम के ऊपर यानी इन सब कीवर्ड्स को अगर आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे ना तो यहाँ पे उस टाइप की वीडियो आपको एक्यूरेट वीडियो देखने को मिलेगी, डॉक्टर द्वारा सर्टिफाइड वीडियो देखने को मिलेगी। जैसे दोस्तों मैं यहाँ पे आपको लाइव प्रूफ दिखा भी देता हूँ। सपोज that दोस्तों यहाँ पे मैंने यूट्यूब ऐप को ओपन कर लिया और मान लीजिए किसी को सीपीआर की प्रॉब्लम आ गई, मैं यहाँ पे सर्च करके भी दिखाता हूं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सिंपली लिख देना इस तरीके सीपीआर, मैंने यहाँ पे सीपीआर लिख के इस तरीके से मैंने सर्च कर दिया। अब दोस्तों जैसे मैंने सर्च किया, यहाँ पे देखिए ऊपर में ही फ्रॉम हेल्थ सोर्सेस, ऊपर में ही आपको इस तरीके का आपको टैब देखने को मिलेगा और यहाँ पे बहुत सारी आपको वीडियो देखने को मिल सकती है, लॉन्ग वीडियो शॉर्ट वीडियो भी देखने को मिल सकती है। मतलब कि यूट्यूब ने अपडेट इसलिए किया है कि फर्स्ट ट्रीटमेंट यानी emergency में आप उस पेशेंट का, उस व्यक्ति का फर्स्ट ट्रीटमेंट आप खुद कर सकते हैं और उस व्यक्ति की जान बचा सकते हैं। इसी तरीके से दोस्तों मान लीजिए आप यहाँ पे सर्च करते हैं हार्ट अटैक, ठीक है, हार्ट अटैक आपने सर्च किया तो देखिए ऊपर में फ्रॉम हेल्थ सोर्सेस नाम के यहाँ पे यूट्यूब ने सेल्फ का एक टैब दे दिया है। इन सब वीडियो को देख करके आप सामने के जो इंसान है हार्ट अटैक आया उसके emergency में जान बचा सकते हैं। फिर उसके बाद आप उसको हॉस्पिटल ले जाइए या रास्ते में ही आप उसकी जान बचा लीजिए, उसको हॉस्पिटल ले जाइए, डॉक्टर के पास ले जाइए, उसका इलाज कराइए। जो भी कीवर्ड्स मैंने यहाँ पे बताया उसको आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं और यहाँ पे उसको दे सकते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं ना ओ, ओपिओइड ओवरडोज, तो दोस्तों देखिए इस टॉपिक के रिलेटेड भी आपको यहाँ पे जो भी मेडिकल फर्स्ट ट्रीटमेंट है उसका आप यहाँ पे इलाज पा सकते हैं। इन वीडियो को देख के सामने वाले का इलाज कर सकते हैं, एक तरीके से आपातकालीन में आप उसकी जान बचा सकते हैं। तो सच कहूं तो दोस्तों ये अपडेट मुझे बहुत अच्छा लगा है और आप लोगों को कैसा लगा है इसके बारे में आपकी क्या राय है मेरे वीडियो में comment करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.